दोस्तों कैसा लगेगा आपको ऐसा घर मिल जाए जिसके सामने पाक हो जिसके साथ बिलकुल साइड में पाक हो मंदर बिलकुल सामने ही हो कि आपको अपके घर से मंदर भी दिखता रहे हर टाइम और पाक्स तो मैंने बताई दिये और साथ ही में एक घर के अंदर आपको एक सेपरेड करीबन करीबन 170 गच तक का गार्डन स्पेस ही मिल जाए तो कै एक कनाल का घर बिलकुल आपके लिए तयार है आप बात करें अल्यूशन की तो अल्यूशन आप देख सकते है किया कमाल के अल्यूशन रहा ओट एफ पड़को अप देख सकते है कि Spanish look है घर के अंदर की बात करें तो घर के अंदर तो आपको डेफिनेटलि बहुत कुछ दे है चीज़े हम इस गहर के अंदर देखने वाले एलिवेशन के जैसे हम बात करी रहे थे तो एलिवेशन आप देखिए बिल्कुल आप यहां पर जो Spanish look है Spanish touch है Elevation का वो आ रहा है कलर काफी अच्छा यूज किया है बिल्कुल मेरे मेरी है वो इतना जादा स्पेशिस है अपको देखिए कि इतना स्पेशिस बोन जाले है यहां पर आपको देखने को मिल रहा है बहुत ही जादे मेरे हिसाब से त. चौन मेरे ऑन संस मेरा घर बिलकूल आप बहुत करना पड़ता है इतना कमाल घर केसा लगेगा हिसा सब्सक्राइग यह आप बिल्कुल नहीं बोलेंगे क्योंकि इस घर के अंदर एक भी चीज की कमी नहीं है तो आज हम आपको लेकर आए हैं सेक्टर सेवेंटी में हाड ओफ मोहाली जिसे कहा जाता है बिल्कुल तो यहां पर आपको लेकर आए हैं हम यह माल का खुबसूरत सा प्यारा सा घर दिखाने के विए तो एलिवेशन देख लिया है पाकिंग की बात कर चुके हैं अब चलिए शुरू करते हमेशा की तरह मेरे इंटुडक्शन से सो मेरा नाम मनीशा है हर बार की तरह आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चानल हरी दथ पर जिन्हों ने भी इस चानल कप तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब और प्लीज प्रेज प्रेस बेर आइकन सो दाट आगे आने वाली हमारी सब्सक्राइब नहीं करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज आईए पारकिंग की बात कर ली एलिवेशन की बात कर ली गेट की बात करते हैं जो आपका यहां पर डबल गेट आगया वह बिलकुल इलेक्ट्रॉनिक गेट है विसे इंसर्ट गेट है आपके पास रि यहां पर आप यहां पर देखिए यार अंदर भी आपको क्या कमाल की फाकिंग मिल रही है एक गाड़ी तो अपने अद्र आंधे डापotion भागस, बाकि इस एक फ्ला अबहुलों पार प्रेस में आगि छो यह वाला area यहां से आपडेक्ट इसको उपन करिए एउन तो कि आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी फर शॉर चली चलते गारण एरिया की और यहाँ आपने घर के अंदर सेपरेट गारण हो तो बहुत ही अच्छा लगते कि बिलकुल घर से बाहर आए और सीधा गारण में आके बैट गए तो कितना चले बिलकुल आप यहाँ प कॉर्णर का घर है तो कॉर्णर का इस पांसो गच के कनाल के घर के अंदर आपको यहां पर देखने को मिल रहा है आपका अपना 170 गच का सेपरेट गाड़न ही रही है यार यह पूरा मतलब आप देख सेथे क्योंकि साथ में पाक लगता है और कॉर्णर की हमारी प्रॉपर्ट प्लॉट हमें पर देखने को मिल रहा है ऐसा प्लॉट काफी रहर होता है तो मैं तो यह बोलूँ कि जो यहां पर रहेंगे काफी ज्यादा लखी होने वाले हैं कि उनके लिए बिल्कुल डिफरेंट ही प्लॉट यहां पर अवेलेबल उनको मिल गया तो आप यहां पर भी कि य platya अभी काफी कमाल लग रहा है आये चलते हैं घर के फ्रंट दोर में डोर की और एंड सीधा चलते हैं घर की के अंदर अब लिए मेंडेच ऊम हम देख!' गडिकों नहीं था कि आपकया है सीदा हम देखेंगे यह इतनाए शाच के अंदर इस घर चुछलuden साच čतने अपता है हुआ उत्व diffuse क्या यहां पर पाउडर रूम बनाया गया है, by any chance आपके घर में गेस्ट आते हैं, उनको वाश्रूम यूज करना है, आप नहीं चाहते कि आपके बेड्रूम का वाश्रूम यूज हो, तो यहां का वाश्रूम यूज कर सकते हैं, सीधा बढ़ते हैं, द्रॉइंग अरिया की और त पेस, सो आएए, तो यह घर आपको same as it is, fully furnished मिलने वाला है, इस घर के अंदर आपको सिफ अपने कपड़े, आपके अपने clothes and utensils, बरतन अगेरा लेकर आने, उसके अलावा यहां पर कुछ भी लाने की आपको जरूरत नहीं फील होने वाली है, being very honest, यह जो drawing area बहुत ही जादा classy theme है, classy look आ रहा है, जैसा कि मैंने बताया, आपको Spanish look दिया गया है, घर को Spanish vibes आ रही है, proper, तो यहां पर अगर हम देखे, तो जो sofas की facing, placing है, वो काफी जादा अच्छी लग रही है, यहां पर, center में table है, center table आ गया, sofas काफी spacious है यहां पर, plus इधर आपकी window आ गई, जहां से आप बाहर का view ले सकते है, आपके garden area का view ले सकते है, काफी कमाल का, यहां पर हम जो शांडलर देखेंगे, वो भी आप दे अपर रहेगी, इधर भी आपका door है, इधर भी आपका door है, जैसे आपकी कोई एक personal meeting चल रही है, तो आप इधर कर सकते हैं, वैसे जरूरत नहीं है personal meeting यहां करने के, क्योंकि हम सीधा basement में जाएंगे, और basement में दिखाएंगे आपको कैसे आप meeting करेंगे, वापे, and बाहर से मै आपे भी कि लिख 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 लिखुझाएंगे बहुत धी कमा लगा अब भी तक तो मतलब आप सोचोंगे काफी expectations भी आपकी high हो गये, जिख करी, अभी सिधा बढ़ते हैं आपके double-heighted dining area की और तो यह आपका dining area अगया, again dining area का जो placing है, मैं गुरसे संब आधे लिए, विल्कुली जादा ड्रीमि वाइप हैं तुकुली बताह। को पस्तारफ के लिए आपको और अची खासी स्पेस मिल जाती है ऑप दॉद्गे लिएक बॉव करने के ले अच्छी स्पेस यहां पर मिल जाती है अब उसके बाद आप चलते हैं सीधा आपके एक और स्पेस की और जो आपका सिटिंग एरिया है बेसिकली इधर आपका एक और सिटिंग एरिया आगया अब आपने साथ ही में नोटिस भी कर लिया होगा कि पीछे पूल भी दिखाने वाली हूं मैं आपको चलिए उसके वारें बात करेंगे अभी थोड़ी दे रुख जाएए तो अभी हम इसके वारें बात कर लेते हैं तो यह आपक सामने को टीवी पानल है अधर तो वुड़न कटीवी पानल आपका आगया प्रोपर काम देखकर ही पता लगए की अच्छ तरीके से बनाया गया और जो फॉल्सलिंग यह बढ़िए वह च्छी लग रहे है अगर आप आप देखेंगे तो आपका इस चानिलर यहाँ लगा तो यह तो आपका तामी लाउंज अरिया था तामी लाउंज के बाद नो सीधा वड़ते पीछे क्योंकि अफकॉस आप लोग भी कहरें कि कुछ और मत दिखाऊ सीधा पीछे पूल अरिया दिखाऊ यार आपको पूल स्पेस तो यह आगे हैं हम पूल अरिया की और यार क्या अपने घर के अंदर बाथ यार्ड में पूल मिल जाए तो क्या ही मज़े होंगे है ना तो यह आपका पूल आगे यह बेसिकली ओल वेदर पूल बनाया गया इसी तरीके से ताकि अगर आप सर्दियों में करना चाहें तो आपको यहां पे होट वाटर मिलता रहें गर्मियो कर रहे है दर साथ ही में कोई सीमेल कर रही है तो थोड़ा सा उनको रह तएग है कि यह थोड़ा सा कोई देखना लेए श्विमिंग करतेवे अनकमफ़ोड़ फील होना है तो उसको ध्यान में रख कर इसको हाफ कभर किया गया है तो अपकोई न देख सके बेसिकली वह यहां पर एप का ओपन शार अ इरिया आ गया यह आपका ओपन शार स्पेश है अब आप अपने आप अपन ली शार को एंजय किए शुवइंग की यह एह उपन बाद इस तरफ को विए अपका वॉस्आर मिधर आ गया और एक और और अब और अब हर एड़ टार आप तो आप बोलेंगे बहुत एरियास देखने को मिल रहे हैं और काफी कुछ देखने को मिल रहा है अपकॉस कि घर बहुत अच्छा है प्रीमियम वर्क किया गया है घर के अंदर घर हमारा डूपलेक्स होने के साथ साथ आधिक स्टेस बाहर से हमारे यह बिल्कुल टॉप पर ज आपके कामों में आपके साथ हल भी कराते रहे अब उसके बाद एक और एरिया जो कि यह आ गया जैसे करको हमारी पाटी अगरा है घर के अंदर कुछ केटरिंग का काम है यहां पर केटरिंग का सारा का सारा अरेंजमेंट किया जा सकता है यह वाला स्पेस बेसिकली उसी आ चुके हैं घर के बिल्कुल साइड वाले स्पेस में यहां साथ में पाक है जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला की फाट इदर आ जाता है तो इधर साथ में पाक आ गया ओन्दिर बी नीरवाय है और यह है आपका कॉर्णर का घर तो आपकॉस है यह वाला स्पेस त बना सकते हैं, अभी तो प्लांटेशन हो चुकिये, बैंगन यहां पर लग गया है, बिल्कुल अपने घर से बैंगन लिजिए और बैंगन खाये, करेला भी इंफाक्त यहां पर तो काफे पुछ लग चुक है, वाव, वेरी नाइस, अब उसका इधर को भी देख लेए हैं, तो देखा ही देखा था, थोड़ा इस तरफ से भी इंजॉय कर लेते हैं, यह वाला एरिया, यह देखिये, तो इस तरफ को तो अभी आपको प्रॉपर देखने को मिली रहा है कि काफे अच्छी तरीके से जो गार्डन है वो तियार कर दिया गया है, सिफ-सिफ आपी के लि मेड हैं और उनको वाश्रूम यूज करना है, बार-बार उनको ऊपर अपने रूम तक जाने की ज़रूरत ना पड़े, तो वो अगर नीचे काम कर रहे हैं, किचन में काम कर रहे हैं, और उनको वाश्रूम यूज कर सकते हैं, तो वो ही माइंड में रखते हुए उसी तरीक खाना बनाना तुनिया आता, बड़ किछन तो बहुत पसंद, आती है मुझे हमेशा ही, तो यह आ गया बहुत ही जादा कमाल का मॉडुलर किछन, फुल्ली मॉडुलर किछन, बहुत ही अच्छी तरीकर से बनाया गया है, देखकर पता लग रहा है, फुली लोड़ेड किछन है, फुली लोड़ेड, यहां पर सबसे बहले इधर से शुरू करें, तो आपका पहले यहां पर, देख सकते हैं, आपका डोर आ गया यहां पर, फ्रिज आ गया, और काबनेट्स तो आपका सारे देखी रहे हैं, एक और फ्रिज है इधर, साथ ही में इधर आपका पेंट्री स्पेस है, यह आपका पेंट्री एरिया आगया, पेंट्री के बाद इधर आपका आवन-mikrowave वाला स्पेस है, नीचे आप देखेंगे, तो आपका वेजटेबल्स और फ्रूट्स के लिए बास्केट आ गई, उपर आप देखेंगे, तो इधर आपको काफी जारे काबनेट्स मल रहे हैं, आप पर काबनेट्स हैं, लोर काबनेट्स हैं, डबल सिंक हैं, तो वेंटिलेशन के लिए और देख सकते हैं, यहाँ पर आपकी विंडो आ गई है, प्रॉपर वेंटिलेशन और आपको मिलता रहेगा, आपके किछन के अंदर, इधर आप देखेंगे, तो आपका चिमनी आ गया, नीचे हॉप स्पेस आ गया, और साथ ही में, जो आपके काबनेट्स हैं, वो सारे के सार के साथ हैं, अगें, कासी अच्छी बात है, बीच में आप देखेंगे, तो आपका यह बेसिकली सर्विंग काउंटर रहेगा, यह आपका सर्विंग काउंटर इधर आ गया, विंडो एक और इधर भी बनाई गई है, अब कॉस्यार का घर है, जितनी विंडो डालो उतना कम मैं तो बोलूँगी, इधर भी एक और विंडो आ गई है, यहां से भी आप अपका पार का वियु ले शकते हैं, बाहर से आपको डेलाइट भी आ देगी, किचन तो बहुत सुंदर है, और इधर यह रहा एक और डोर, जो बिलकुल बाहर से आता है, बिलकुल बाहर से आता ह है, तो six bedrooms हम इस घर के अंदर देखने बाद में है, तो चलिए, शुरू करते है, ground floor पर हमें दो bedrooms मलेंगे, तो चलिए, शुरू करते है, आईए, तो हमने kitchen हमारी देख ली है, kitchen तो बहुत ही सुंदर लगी, मतलब kitchen तो हर किसी को पसंद आएगी, मुझे तो खास कर पसंद है चलिए बढ़ते है, तो यह है हमारा first bedroom, जैसे कि मैंने आपको बताया, basement भी है, खर के अंदर, आप आप कह रहे होंगे, यार, यह bedroom में चलिगी और basement कभ दिखाएगी, पस bedrooms देखने ही बादा, सीधा basement में चलेंगे, आप सबसे पहले bedroom check out करते है, center में आपका bed है, side tables भी आ ग तो rooms के अंदर भी चैसा बहुत अच्छी लगते है, इतना बड़ा room है, खाली खाली लगेगा, इसलिए इस तरीके से placing करी हुई है, आप सामने अगर आप देखेंगे, तो इधर आपके TV के लिए space आ गया, इधर आप अपना TV इंसॉल कर सकते हैं, और साथ ही में window की रही ब एक mirror इधर आगया, अब उसके बाद आपके walk-in closet की और बढ़ते हैं, तो सबसे पहले इधर आपका walk-in closet area में, यह आपका dressing space है, dressing area आगया, यह जो basically यह बनाया गया है, हर room के अंदर आपको shoes रखने के लिए, अलक से wardrobe लेखने को मेरेगा, तो यार सबकी ना बड़ी preference होती है Shoe lover बहुत होता है, मैंने देखा है, मतलब उनको अपने जूतों से बड़ा प्यार होता है, कुछ लोग तो पहनते भी नहीं है, उनको बस इसे रखना बड़ा पसंद है, तो basically उसी तरह के, उसी mindset को ध्यान में रखते वे, shoe rack, shoe wardrobe बनाया गया है यहाँ और धर यह हमारे wardrobe आ आपका किसना भी समान है, कितने भी clothes हैं, easily, अराम से fit in होंगे, कोई दिकताली बाद मी है, storage काफी जादा यहाँ पर दी गई है, which is a nice thing again, and यहाँ पर full length mirror भी आ गया and उसके बाद, यह आगया आपका attached washroom, इधर हम बात करें, तो sanitary fittings की, तो jack wall की sanitary fittings यहाँ पर की गई है, and साथ ही में इधर आपका बाद तब आ गया, अब इधर जो यह आप देख रहे है, tiles, यह काफी premium tiles है, मतलब usually नहीं देखने का बलती है, यह subway tiles उनको कहा जाता है, and का काफी जादा expensive है, so काफी अच्छा लगा, मतलब वाश्रूम भी विल्कुल decent है, but at the same time very classy, it looks very classy, and सारा का सारा jack wall की fitting यहाँ पर की गई है, बढ़ते हैं, अगले bedroom की और, अब चलते हैं सीधा second bedroom की और, जो की basically बनाया गया है, guest room, क्योंकि बाहर का view भी है, आपकोस हमारे घर में guest आते हैं, वो कहते हैं की guest भगवान का रूप है, मतलब मेरी मुम्मी तो यही कहते हैं, हमेशा की guest आते हो भगवान का रूप ही होते हैं, तो उनको तो बिलकुल guest room बनाया गया guest room क्योंकि यहां से बिलकुल बाहर का view ले सकते हैं, वो बाहर garden area का view ले सकते हैं, वो काफी अच्छा लग रहा है, यहां से access भी है direct garden के अंदर, अधर आप देखेंगे तो सामने को आपका TV आ जाएगा, यहां पर आपका TV आएगा, एक side mirror भी यहां पर दिया जैसे कि मैंने आपको बताया, जो यहां पर tiling यूज की गई है, सारी की सारी premium, classy, बूलूँगी, सब्धे tiles हैं, जो कि आप सर्च करेंगे तो आपको बता ही लग जाएगा कि किन tiles की में बात कर रही है, यूजली हमें गरों में नहीं देखने को मलती है, इधर हमारा vanity space है, इसके रख कुमारा shower area है, जैकवार की सारी की सारी sanitary fittings की गई है, बढ़ते हैं, अब finally सीधा basement में आई है, चलिए आप finally लेके चलते हैं, आपको basement की और मेने इतनी hype कर दी है, create, तो देखते हैं, basement कैसा बनाए क्यूंकि आप लोगों को for sure पसंद आएगा, आप लोगों को ब ऐसा basement भी बन सकता है, आईए दिखाती हूं मैं आपको basement, आप entry देखिये basement की, मतलब कोई बोलेगा ही नहीं है कि ये basement है, इस तरीके से बनायागे है, proper ventilation है So, usually किया अदर, basement में उतना ventilation नहीं आपाता है, यहां पर proper ventilation आपको मिल रहा है, यह आपके lift यहां पर आगई है, lift इदर आगई, lift बिल्कुल top तक जाती है, आपके terrace तर और नीचे, proper basement तक आगई है, एक एंट्री मैं आपको बता दू अगर लिफ नहीं हो रही है, तो एक ये entry है, बिल्कुल बहर से ही, मैंने आपको starting में दिखाए थी, कि आपका basement में जाता है, तो ये वो entry आगई है, यहां से क्या है कि घर के अंदर से होते वे basement के अंदर आने की जरूरत नहीं है, आपकी कोई meeting है, कुछ चल रहा है, तो आप इदर से कर सकते हैं entry, मैं आपको दिख आपके घर के अंदर आप अपना office बनाना चाहते है, जिससे advocate हो गए, doctors हो गए, कुछ भी, आपको अपना कुछ भी काम है, कोई भी office बगेरा बनाना है, तो ये area बिल्कुल suitable है, बिल्कुल perfect है, आप इसको बना सकते हैं, अपने office space में convert कर सकते हैं, कोई meeting करनी है, आप इदर exit लेते हैं and entry करते हैं सीधा आपके bar area की और, तो ये है आपका bar space, ये दिखिए, ये आपका bar area आगया, तो आपके अपने घर के अंदर, वो भी basement में एक bar space है, बार area क्यों बनाया है, वो थोड़ी थोड़ी देर में आपको पता लगता ही रहेगा, यहाँ पर एक sitting space है, जिस बड़ी असी party आप कर रहे हैं, champagne वगेरा हो रही है साथ में, तो बहुत मज़ा आएगा, अब इसके बाद, मैं आपको दिखाती हूँ, एक यहाँ पर, एक powder room है, मीचे एक powder room तियार किया गया है, आपके लिए इस तरफ को, यहाँ पर powder room तियार किया है, यह आपका एक store room आ करते हैं, आपको आपके home theater की और, तो यह है आपका अपना personal home theater, आपके इस बहुत ही ज़्यादा कमाल के आलिशान घर के अंदर, बिल्कुल यार, मतलब सब कुछ ही आपको आपके घर के अंदर मिल गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं, seats वगेरा, यहाँ पर काफी अच्छ कर सकते हैं, सामने को आप देखिए, screen की बात की जाए, तो एक अच्छे खासे size का यहाँ पर screen हमें देखने को मिल रहा है, तो इन basement के अंदर, आपके इस basement के अंदर आपको मिल रहा है अपना personal home theater, वाव यार, क्या कमाल की बात है, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से तियार किया गया है, इस घर को तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है, तो आपका यह personal home theater आपने देख लिया, basement हम सारा देख चुके है, बहुत यह चल लगए, entry में आपको बता दिये कैसे आपकी बहार से entry है, तो basement के बात चलते वापस से उपर, आप क्यूंकि हमें देखना है, first floor, correct चलिए, आईए, अब चलते हैं, ऊपर बटू से पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूं, नीचे भी servant room बनाया गया है, नीचे basement में ही servant room है, एक room है, एक साथ में washroom दिया गया है, यह entry आ गई, basically, एक तो आपको entry जाती है, सीधा आपके conference hall की तरफ, एक entry आती है, सीधा यहाँ पर आपके room की तरफ, जो आपका servant room, basically, बनाया गया है, चलते है वापस से यार, घर के अंदर, sorry, घर के अंदर ही है हम तो, क्योंकि अब हमें रेखना है, first floor, सीधा करते हैं, lift का इस्तमाल, and सीधा चलते हैं, first floor पे, सबसे पहले first floor से हमने double-heighted dining area का view देखते हैं, जो यहाँ पर कमाल का chandler लगाया गया है, बिलकुल fancy, classy सा chandler यहाँ जो installed है, वो बहुत ही सुन्दर लग रहा है, बहुत ही जादा look बहुत ही बढ़ी आ रही है, इसके बाद में यहाँ पर यहाँ यहाँ पर यहाँ आपके ground floor से आ रही है, in fact आपके basement से आ रही है, इधर मैं आपको दिखाते हूँ एक और आपका basically study area आप कह लीजिए, sitting area आप कह लीजिए उस तरीके से बनाया गया है, यहाँ पर हमें देखना है अब bedrooms ही bedrooms, दो bedrooms हम नीचे देख चुके, चले यह इस वाले bedroom से शुरुआत कर किया गया है, center में bed है, side tables है, and window उस तरफ को एक दे दी गई है, क्योंकि window यार अगर हम लगा सकते, use कर सकते तो हम क्यों ना करें, of course, यहाँ पर आपका TV आ जाएगा, उसके बाद walk-in closet की और बड़े है, तो यह आपका walk-in closet space आ गया, storage की बाद इसमें की जाए, तो काफी ज मिरल के बाद सीधा washroom दिखाते हैं आपको, so यह आपका attached washroom, जाकवार की Samurai Trifitting आ गए, इस तरफ को आपका shower area आ गया, यह तो आपका vanity space है, और यहाँ से मैं आपको दिखा देती हूँ, कि आपकी window आ गई, इफर, and यही से ही आपको access भी मिलता है, पीछे back balcony में जाने का, व थोड़ के बाद चलते हैं, इसके सामने अले bedroom में, जो की 4th bedroom आ गया हमारा, यह 4th bedroom है, आपका, जहां पर भी आप देखेंगे, तो आपका bed है, center में, side tables है, पीछे काफी अच्छा वाल पे वोक देखने को मिल रहा है, इधर आप देखिए, तो इधर आपका TV आएगा, इस आपको दो चैस दिये गए हैं, सिटिंग के लिए आपका space आ गया, यहां से भी आपको इधा access मिलता है, पीछे आपके back balcony अगा, जो कि मैं आपको दिखानी थी, मैंने बताया था आपको, अब यह देखिए, यहां से ना आप, जैसे मैंने starting में swimming pool आ ले space में क्या बताया यहां पर किया गया, swimming pool को, उसके बाद इतना space आपको मिल रहा है यहां पर, एक tab भी है, switch भी आगया इधर, और यह entry आप देखी रहा है यहां पर, और साथी में पाक तो आपको देखने को मिली रहा है, क्या कमाल का घर है, क्या plot है, मुझे तो बहुत पसंद आ रहा है, वा dressing area, पहले आपका dressing space है, इधर को आपका दिया गया है, shoes के लिए space, जैसे हमने नीचे देखा दा और bedrooms जैसे हम देखते जा रहे हैं, वैसा ही है, उसके बाद इधर आप देखिए, तो यह है आपका closet space, यहां पर भी आपको storage की बात करें, तो काफी जादा storage आपको मिल जाता ह है, काफी अच्छी storage यहां पर तियार की गई है, and then इसके बाद है आपका attached washroom, so यह आपका attached washroom इधर आ गया, जात वार की सामें प्र फिटिंग आ गई, बात तब आ गया इधर, यह देखिए, जैसे सारे washrooms तियार गिए गए, बिलकुल same ही है, tiles में कोई difference नहीं है, कि हाँ नीचे वाले, नीचे वाले runes में tiles लगा दियों और बाकियों में नहीं लगाई हुए, हर जगह हमको same tile देखने को मिल रही है, आए चलते हैं अब इसके बाद 5th bedroom की और, so जहां से हम अभी देखेंगें, front balcony भी, यह 5th bedroom आ गया, आप इसे कह सकते हैं, master bedroom, काफी जादा अच्छी space है, इस bedroom के अंदर आप देखिए, बहुत ही बड़ा sofa यहां पर लगा दिया गया है, bed आप देखिए, center में आपका bed है, site tables है, उपर आप देखेंगे तो आपकी decent pole ceiling है, साथ ही में, इधर आपका TV आ जाएगा, यहां पर आपकी दो बाल्कनी है, मैं आपको दिखाती हूं किस तरीके से, पहले तो यह वाली एक बाल्कनी आ गई, तो आप देख सकते हैं, पाक आगया, पाक के साथ में आपके लिए good vibes कि दर से आएंगे है, मंदिर, आप सामने देखिए, मंदिर है, तो ऐसी जगा पर अगर आपका घर होगा, जहां पर आपक मंदिर होगा, पॉचिव जहीं नहीं आएंगे, अपकॉस पॉज़िव ज़ यह आने वाली है, अब इसके बाद मैं आपको फ्रंट बाल्कनी भी दिखा देती हूँ, इस तरफ को फ्रंट बाल्कनी आं गई, यह फ्रंट बाल्कनी है, तो आपकी दो बाल्कुनी होगी, पर आपके वाट्रॉब्स है इधर को आपका ड्रेसिंग स्पेस है एंदें ड्रेसिंग के बाद इधर दिया गया है आपका अटैश्ट वाश्रूम यह देखिए आपका अटैश्ट वाश्रूम आ गया पिलकुल सेम ही है साने ट्रिटेंगी सब कुछ अबी मैं आपकों एक और चीज़ दिखाती हूँ इसी बेड्रूम से इस तरीके से बनाया गया है कि यहां पर है आपका एक पूजा स्पेस, आप पूजा स्पेस बना सकते हैं, एक सेपरेट या आपको यसी यूज़ करना आप ऐसे कर सकते हैं, वैसे अगर आप पूजा स्पेस बनाएंगे इधर तो काफी अच्छा लगेगा, आपको आपके घर से पॉज़िटिव वाइब यहां से गइडरूम से चले आपको ऐसे यहां बहार से आपको छाता है इधर अगर मैं लेकर चलू आपको तो इधर है आपका एक चोल रोम आप इसको गैसें तो एक शरी और इसमें आए रहाई गया है तो अब हमने देख लिया हमारा फ़र्स फ्लोर भी और आप आपको लेके चलते हैं सीधा 2nd floor पे यह हमारी यहां पर आ गई है lift आ चुकी अल्रेडी चलते हैं सीधा 2nd floor पे और दिखाते हैं आपको बाकी आईए चलिए आप चलते हैं सीधा 6th bedroom की और पहले bedroom दिखाऊंगी फिर बाकी की सारी चीज़े करते हैं क्योंकि अभी तक bedroom देखे हैं तुसीधा bedrooms नहीं देखते हैं तो यह आगया आपका 6th bedroom आप देख सकते हैं सेंटर पे बैठ है मुझे काफी अच्छा लगा विल्कुल यहां पर आप देख सकते हैं रोल ब्लू कलर को यूज किया गया है विल्कुल कलर के साथ ही में यूज करते हैं यहां पर सोफा जा गए हैं लोचैज हैं और टीवी आपका इधर आजाएगा यहां पर आपका टीवी आएगा और उसके बाद आपका ड्रेसिंग स्पेस तो यहां पर भी आपका शूस के लिए स्पेस हैं और उसके बाद इसर मैं दिखाती हूं आपको यहां आपका वाक इन वाट्रॉप स्पेस यहां पर है आपका अटाश्ट वाश्रूम बिल्कुल आप देख सकते हैं इस तरफ को भी यह देखिए अब यह आ गया आपका फैमिली लाउंज एरिया, और सिटिंग स्पेस, आपके सेकंड फ्लोर पे, तो आपका फैमिली लाउंज एरिया से इस सिटिंग एरिया, पीछे आपकी बाग बाकनी आ गई, हम देख चुके है और रेडी बाक बाकनी इधर आपका टीवी आएगा, चानलर काफी कमाल का यहां पर है कि अधिन उसके बाद इस तरफ को भी एक और सिटिंग स्पेस आ गया है यहां से आप ले सकते हैं अगें बाहर का व्यू बाहर के व्यू को आप देख सकते हैं बहुती कमार का है पाक फेसिंग है याई याब बात है प्रयू में आप कि अब चलते सीधा आपके जख्जी की होफ यहां पर आपका बनाया गए और भी आपका अपर स्टाब्स जाकोुजी जाकुजी के बाद है आपका स्टीम रूम प्ला सोना रूम यहां पर आया है कुछ इतना कमफोर्ट मुले आपके घर के अंदर उतना बहुत अच्छा है उस आपको वाश्रूम में पहले आप वाश्रूम देख लीजिये स्टीम के लिए स्टर्फ को बनाया गया है यह लेखिए बहार जाने की आपको जरूरत ही नहीं है घर के बाहर आपको सब कुछ आपके घर के अंदर ही आपको मिल रहा है तो यह वाला इजिया तो आपको डेफिनिटली बहुत पसंद आया हो काफी कमाल का लग रहा है अब इसके बाग आपको लेकर चलते हैं फ्रांट बाल्कॉनी की और तो इदर से चलते आए यह यह रहेखिये तो यह आपकी फ्रांट बाल्कॉनी आई कवर्ट भी हो गया इधर आपके एक दू चेस लगा के अराम से कर सकते हैं और से हमें एंजॉई कर सकते हैं बाहर का वियू सामने बिल्कुल फाट है वह देखिए वह पाक आगया सामने भी फाट है जो कि मैंने साइड़ पाट दिखाया कर देख रहे हैं अगर इसके पाट चलते सीधां टौप पह आपके यहार कई मंदिर होंगे यह पम देखे लिए कि इतना गुछ इस घर में बनाया है वाव होट अमने देखे लिया है कि सच में इतना कुछ इस घर में बनाया सिधा टैस लिखते कुछ नहीं वरूसाओं बहुं या जो सिधा आपके अपने घर के अंदर क्या पार्टी होईगी, होम थियर्टर है, बेस्मेंट है, ऊपर टेरेस पर भी इतना कुछ, इतना सुंदर बना दिया, इतना बारिश और पर बारिश और ही एक अपर यहां पर बेते में, चाय पोकोड़े औरे, आसपास का विउ है, ग्रीन री कितनी जादा बनी हुई हे और पीस्फुल एरिया है, तो यहां पर मन क्यों न लगे? अबीसली आप हमेशा आप चाहेंगे यहां चछ पे चलते हैं च इतर बार इडिया आपका बार इंदर to आपको बहुत मज़े आने वाले हैं और यह देखिये यहां से एंट्री स्टेर्स उसक्राइब उसकर इतना स्पेस है आ गया तो यार, obviously servants काफी सारे आपके लिए होने वाले हैं, आप रखेंगे उनको आपके help के लिए, so, तभी servant rooms यहां पर काफी सारे हमको देखने को मिले हैं, यह वाला space दिख लिए, उधर को मैं आपको और दिखा देती हूँ, यहां पर भी आपका area ही area है, मतलब मेरे हिसाब से न, आपकी तीस, तीस ताइस लोगों की gathering अगुट से काफी easily हो जाएगी यहां पर, बहुत ही बढ़िया party आप कर सकते हैं, आप अपने open terrace पर एक बढ़िया party थो कर सकते हैं, बहुत ही मजा आएगा, तो यह था दोस्तों, आ को यह घर बहुत ही जादा पसंद आया होगा, definitely नीचे comments भी जरूर कीजिएगा, जो भी आपको लगे इस घर के बारे में, and क्या चीज आपको जादा पसंद आये इस घर के बारे में, वो भी नीचे जरूर comments करिएगा, मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरे को locality भी बहुत कि एक दिन यार अच्छा किया मने इस घर को लिया, तो कुछ भी जाना हो, नीचे से जल्दी से नंबर ले लीजिए, and जल्दी से हमें contact कर लीजिए, till then आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, so that हम सभी मिलते रहे, दुबारा से एक नए घर के साथ, चरिए नमशकार शुक् और देए एक जमसदा कर दिया, खुबारा से तो कि ये जाना हो, झाल बजाごाँ परसित इस आपा ईसम हो, प dar बालेकी से हमेंугार से लिए, विग्वाना शुक्रते प्स्तुक्षेन कि वे लिक दो एक वांगे ऑुक्रते